डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम पौधे के विभिन्न भाग यानी कि Parts Of Plants के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे, जैसा कि हेडिंग में दिया गया है कि पौधों के विभिन्न भाग, तो यहाँ कौन से पौधों की बात हो रही है। हम जानते हैं कि पौधे कई प्रकार के होते हैं, यानी कि पौधों को पादप जगत में शैवाल, जिसे हम एल्गी भी कहते हैं, थेलोफाइटा, थेलोफाइटा का मतलब है इनमें जड़, तना, पत्ती स्पष्ट रूप से नहीं पाई जाती हैं। इनकी संरचना थैलस जैसी होती है, थैलस जैसी यानी कि ऐसे इस प्रकार से होती है। शैवाल आपने खूब देखे होंगे, पानी में, तालाब में, है ना, झीलों में, यहाँ इस प्रकार से तैरते हुए पाए जाते हैं। दूसरे हैं ब्रायोफाइटा, ये भी पादप जगत में आते हैं। फिर है तीसरे प्रकार के पादप टेरिडोफाइटा। उसके बाद में आते हैं अनावर्त बीजी, जिन्हें जिम्नोस्पर्म भी कहते हैं। और पांचवें प्रकार के जो पादप हैं वो है आवर्त बीजी पादप, जिन्हें एंजियोस्पर्म भी कहते हैं। यहाँ हमें एनसीईआरटी सिलेबस के अनुसार यदि बात करें तो वैज्ञानिक वही टेकर, वही टेकर ने संपूर्ण जीव जगत को पांच जगत में बांटा है, जिसे हम फाइव किंगडम थ्योरी भी कहते हैं, जिसमें जगत मोनेरा, जगत प्रोटिस्टा, जगत फंजाई, जगत प्लांटी। तो यहाँ ये जगत प्लांटी की बात हो रही है और पांचवा है जगत एनिमेलिया। तो सबसे पहले हम पौधे के जो भाग पढ़ने जा रहे हैं तो उनसे पहले हमको ये समझना होगा कि पौधे कितने प्रकार के होते हैं, कौन-कौन से होते हैं, उनमें क्या-क्या पाया जाता है, उसके कौन-कौन से भाग पौधों में होते हैं। जैसे शैवाल के अंदर कौन-कौन से भाग होते हैं ना, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा में कौन-कौन से पौधे के क्या-क्या पार्ट्स पाए जाते हैं। यहाँ मुख्य रूप से हम विस्तार से चर्चा करेंगे जो आवर्त बीजी पादप हैं, आवर्त बीजी पादप यानी कि एंजियोस्पर्मिक प्लांट जो हम अपने चारों तरफ देख रहे हैं, वो 99% जो पादप हैं, 99% पादप एंजियोस्पर्मिक हैं, आवर्त बीजी ही हैं। जैसे नीम है, शीशम है, पीपल है, बरगद है, ठीक है, बाजरा है, गन्ना है, मक्का है, गेहूं है, ये सारे जो फसल वगैरह अपन देखते हैं सारे आवर्त बीजी पादप में आते हैं।
तो आवृतबीजी पादपों की अगर बात करें, विभिन्न भागों की बात करें, तो उसमें मुख्य रूप से जड़, तना, पत्ती, शाखाएं, पुष्प, फल और बीज आते हैं। परंतु पहले हम यहाँ पौधों के बारे में चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। पादप जगत में ये अभी अपने चर्चा कर ली है, ये पांच हैं: शैवाल, ब्रायोफाइटा, टेरिडो, जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म। ठीक है, तो चलिए हम शुरुआत करते हैं पहले शैवाल से। शैवाल जिन्हें हम थैलोफाइटा भी कहते हैं। थैलोफाइटा क्यों कहते हैं? क्योंकि इनका शरीर जो है वो थैलस जैसा होता है। इनमें जड़, तना और पत्ती नहीं पाई जाती हैं, यानी कि ऐसे पादप जिनमें जड़, तना, पत्ती में विभेदित नहीं होता है वो शैवाल होते हैं, थैलोफाइटा में आते हैं। अब शैवाल भी कई प्रकार के होते हैं। यहाँ कुछ एग्जाम्पल दिया गया, जैसे हरित शैवाल जो हरे रंग के होंगे, ठीक है, जैसे क्लेमाइडोमोनास इसका एग्जाम्पल है। भूरे शैवाल जो भूरे रंग के होंगे, जैसे फ्यूकस है, लेमिनेरिया है, ये इसके एग्जाम्पल हैं। और लाल रंग के शैवाल भी होते हैं, रेड कलर के, जैसे पोलिसाइफोनिया है, ठीक है, ये लाल रंग के कुछ शैवाल के एग्जाम्पल हैं। तो यहाँ आप देख रहे हैं इसमें जड़, तना, पत्ती आपको कहीं भी नहीं दिखाई दे रही है, थैलस जैसी संरचना होती है। दूसरे जो पादप है ब्रायोफाइटा, इनमें वास्तविक मूल, तना और पत्ती नहीं होती, यानी कि रियल में इसके अंदर जड़, तना, पत्ती नहीं पाई जाती है, परंतु जड़, तना, पत्ती जैसी संरचना पाई जाती है, यानी कि root like, stem like, leaves like structures present होती हैं। वास्तविक इसमें जड़, तना, पत्ती नहीं होती हैं, उनके जैसी संरचनाएं पाई जाती हैं। फिर अगले पादप हैं टेरिडोफाइटा। टेरिडोफाइटा में जो पादप है उसमें जड़, तना, पत्ती प्रेजेंट होती हैं, पाई जाती हैं, यानी कि पौधा जो है वो जड़, तना, पत्तियों में विभेदित होता है, बटा हुआ होता है। देखिए यहाँ पर टेरिडोफाइटा का आपको डायग्राम दिखाई दे रहा है, ये इसमें जड़ें हैं, ये तना है, इसमें ये पत्तियां हैं। इसी प्रकार से दूसरा एग्जाम्पल एक चित्र और आपको दिखाई दे रहा है, ये भी टेरिडोफाइटा का ही एग्जाम्पल है। फिर यहाँ कुछ इंपॉर्टेंट बात बताई जा रही है कि जो शैवाल है, ब्रायोफाइटा और टेरिडोफाइटा है, इन तीनों में ही फूल, फल और बीज नहीं बनते हैं। ठीक है, यानी कि न तो इनमें फूल बनेंगे, और जब फूल नहीं होगा तो फल भी नहीं होगा, और फल नहीं होंगे तो बीज भी नहीं बनेंगे, क्योंकि फूल से ही फल बनता है और फल में ही बीज बनते हैं। ठीक है, यानी कि ऐसे पौधे जिनमें फूल, फल और बीज नहीं बनते हैं, उन पौधों को क्रिप्टोगेम्स कहते हैं। क्लियर? परंतु यहाँ टेरिडोफाइटा जो है, ये टेरिडोफाइटा, इनमें संवहन ऊतक होते हैं। संवहन ऊतक का मतलब है जाइलम और फ्लोएम पाए जाते हैं, वेस्कुलर टिश्यूज पाए जाते हैं।
हम सब जानते हैं कि जाइलम क्या काम करता है, जो जड़ों के द्वारा जल और खनिज लवण का अवशोषण किया गया है उसको पौधे के ऊपर तक विभिन्न भागों में पहुंचाता है। फ्लोएम का काम क्या है, जो पत्तियों में जो भोजन बना है वो नीचे शाखाओं में, तने में और जड़ तक प्रत्येक कोशिका तक पहुंचाने का काम फ्लोएम के द्वारा होता है। तो टेरिडोफाइटा के अंदर सहवहन ऊतक पाए जाते हैं, जबकि शैवाल और ब्रायोफाइटा में जाइलम और फ्लोएम यानी कि सहवहन ऊतक नहीं होते हैं। तो टेरिडोफाइटा में जब सहवहन ऊतक होते हैं, सहवहन ऊतक की उपस्थिति के कारण इन्हें सहवहनी क्रिप्टोगेम्स कहते हैं। ठीक है, यानी कि इनको वेस्कुलर क्रिप्टोगेम्स भी कहा जाता है। फिर आगे अगले पॉइंट में आ रहा है कि टेरिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म, अनावृत बीजी और आवृत बीजी पादपों में जड़ तना पत्ती में सहवहन ऊतक जाइलम और फ्लोएम पाए जाते हैं। देखिए टेरिडोफाइटा में तो होते ही होते हैं, यहाँ बात अपनी हो चुकी है। उसके अलावा अनावृत बीजी और आवृत बीजी जो सबसे विकसित पादप है, इस समय सबसे विकसित पादप जो है वो आवृत बीजी पादप है और पूरी पृथ्वी पर इस समय आवृत बीजी पादपों की ही संख्या यानी कि इनका आधिपत्य है, इनका गोल्डन पीरियड है, स्वर्ण काल है। तो यहाँ पर अगले पॉइंट में आ रहा है कि आवृत बीजी पादप और जो अनावृत बीजी और आवृत बीजी पादपों में फूल, फल व बीज बनते हैं, इन्हें फेनेरोगेम्स कहते हैं। अभी ऊपर आया था जिनमें फल, फूल और बीज नहीं बनते हैं उन्हें क्रिप्टोगेम्स कहते हैं, और जिनमें फल, फूल और बीज बनते हैं उन्हें फेनेरोगेम्स कहा जाता है। तो किन किन में बनते हैं फल, फूल और बीज? अनावृत बीजी और आवृत बीजी प्लांट्स में बनेंगे। चलिए फिर आगे बात करेंगे हम अनावृत बीजी प्लांट्स की, जिम्नोस्पर्म प्लांट्स की। ये झाड़ीनुमा और वृक्ष होते हैं। देखिए पौधे जो हैं उनकी ऊंचाई और आकृति के आधार पर तीन प्रकार के होते हैं, शाक, झाड़ी और वृक्ष। तो जिम्नोस्पर्म प्लांट के अंदर शाक नहीं होते, शाक यानी कि बहुत छोटे पौधे जो हैं वो नहीं होते हैं, झाड़ीनुमा हो सकते हैं और बड़े ऊंचे वृक्ष हो सकते हैं। अब इनको अनावर्त बीजी क्यों कहते हैं? क्योंकि इनके बीज के चारों तरफ आवरण नहीं होता, यानी कि बीज जो है वो ढका हुआ नहीं होता है, और बीज को ढकने वाला भाग कौन सा होता है? अंडाशय होता है। ठीक है, बीजांड से बीज बनता है और अंडाशय से फल बनता है, यानी कि इनके अंदर अंडाशय नहीं होने के कारण जो बीजांड है ये अनावर्त होते हैं, ढके हुए नहीं होते हैं, इसीलिए इसका नाम क्या है? अनावर्त बीजी। यानी कि इनमें बीजांड जो है वो अंडाशय से ढके हुए नहीं होते हैं, इनको नग्न बीजी भी कहा जाता है। नग्न मानी नेक्ड, नंगे होते हैं। यहाँ कुछ जिम्नोस्पर्म प्लांट्स के डायग्राम दिखाई दे रहे हैं आपको, जैसे पाइनस है, गिंगो है, एफिड्रा है। ठीक है, एफिड्रा राजस्थान के अंदर खूब पाया जाता है एफिड्रा।
चलिए फिर आगे बात करते हैं अपन आवर्त बीजी पादपों की। आवर्त बीजी पादप जैसा कि आप अपने चारों तरफ, अपने घर के आसपास, जहां भी आप देखते हो स्कूल वगैरह में, सारी जगह सड़क के किनारे आपको जो पौधे दिखाई दे रहे हैं, खेत में जो फसल, सभी प्रकार की जो फसलें हैं वो सारी आवर्त बीजी में ही शामिल हैं। ये साग देखो, साग ये रहा छोटा पौधा, झाड़ीनुमा, झाड़ीनुमा जो मध्यम ऊंचाई का होता है, और वृक्ष जो बड़े पेड़ हैं, और इनमें जो बीजांड है वो अंडाशय से ढका हुआ होता है, इसलिए इसको आवर्त बीजी कहते हैं। देखिए होता क्या है, जो पुष्प की संरचना है उसमें जो बीज का भाग है वो होता है स्त्री केसर, और इसमें होते हैं पुंकेसर, और रंगीन जो पंखुड़ियाँ होती हैं वो होती हैं दलपुंज, ठीक है, और बाह्य जो हरे रंग की होती हैं ये बाह्य दलपुंज होती हैं। तो यहाँ पर ये जो स्त्री केसर वाला भाग है, इसका ये जो भाग है ये तो अंडाशय होता है। अंडाशय में बीजांड, बीजांड की संख्या एक दो तीन, ठीक है, अधिक भी हो सकती है। तो यहाँ पर बीजांड, जितने बीजांड होंगे उतने ही बीज बनेंगे और अंडाशय से फल बनेगा। तो यहाँ कहने का मतलब ये है कि जब बीजांड के चारों तरफ यदि अंडाशय नहीं है तो ये बीजांड जो है, जो बीज बनाएगा वो बीज नग्न होगा, तो नग्न बीजी कहलाएंगे, यानी कि अनावर्त बीजी कहलाएंगे। परंतु जब यदि अंडाशय प्रेजेंट है तो ये जो बीजांड है ये ढका हुआ है, ठीक है, इसलिए आवर्त बीजी कहलाएंगे। चलिए फिर आगे बात करते हैं जो उच्च वर्ग के पादप। उच्च वर्ग के पादप का मतलब यही है, ये जो अभी अपन ने पढ़े हैं अनावर्त बीजी, आवर्त बीजी पौधे, एंजियोस्पर्मिक प्लांट, इन पौधों की जड़ से, तने से और पत्तियों से नए पौधे विकसित हो सकते हैं, नए पौधे लग सकते हैं। तो जड़ तना जड़ तना और पत्तियों द्वारा जो जनन होता है उसे कायिक जनन कहा जाता है। कायिक का मतलब होता है काया, काया या देह है, शरीर, ठीक है, ये इसी के पर्यायवाची शब्द है। तो पौधे का कायिक भाग कौन सा है? जड़, तना और पत्तियां। और जब जड़ तना पत्ती से नया पौधा बन जाएगा तो उसे कायिक जनन कहेंगे। जबकि पुष्प की संरचना से जो बीज बनता है और उससे नया पौधा बनता है उसे लैंगिक जनन कहते हैं। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं। आवर्तबीजी पादप जो हैं उनके बारे में विस्तार से पढ़ेंगे। आवर्तबीजी पादपों के शरीर को मुख्य रूप से दो भागों में बांटा गया है। पहला उसके अंदर मूल तंत्र होता है, दूसरा परोह तंत्र। मूल तंत्र में तो मूल या जड़ शामिल है और परोह तंत्र में तना, शाखाएं, पत्तियां, फूल, फल और बीज को शामिल किया गया है। यहाँ आप एक डायग्राम के माध्यम से देख पा रहे हैं, ये जो भूमि के अंदर का जो भाग है, ये भाग नीचे वाला जो जड़ वाला भाग है, ये मूल तंत्र कहलाता है। इसमें एक मुख्य प्राथमिक जड़ होती है और उससे और जड़ें निकल जाती हैं जिन्हें द्वितीयक और उसके आगे और निकलते हैं उन्हें तृतीयक जड़ें कहा जाता है। यहाँ ऊपर का जो भूमि के ऊपर का जो भाग है, ये पूरा भाग ये परोह तंत्र कहलाता है। ये भाग पूरा परोह तंत्र है जिसमें तना, ठीक है, ये पत्तियां, शाखाएं, पुष्प, फल, फल में जो बीज हैं, ये सारे प्ररोह तंत्र के ही भाग हैं। यहाँ देखिएगा आप कुछ कलिका जो निकल रही है जहाँ से नई शाखा निकलेगी। ये कलिका दो प्रकार की हो सकती हैं, या तो केवल कलिका है तब तो इसका मतलब यहाँ पर शाखा निकलेगी, और पुष्प कलिका है तो उससे पुष्प का विकास होगा। यहाँ देखिए जो कलिका है ये भाग यहाँ, इसे नोड कहते हैं। नोड का मतलब होता है पर्वसंधि, ये यहाँ पर पर्वसंधि है। दो पर्वसंधियों के बीच का जो स्पेस है उसे इंटरनोड कहा जाता है, यानी कि पर्व कहा जाता है। ये पर्वसंधि, ये भी पर्वसंधि और ये पर्व कहलाएगा। ठीक है, ये नोड, नोड और ये बीच का भाग इंटरनोड। तो इस प्रकार से हमने मूल तंत्र और प्ररोह तंत्र के बारे में समझा। यहाँ इस वीडियो में हम केवल मूल तंत्र के बारे में ही विस्तार से चर्चा करेंगे। प्ररोह तंत्र के जो भाग है, तना, पत्तियां, पुष्प, फूल और बीज, उनके लिए हम अलग से वीडियो पढ़ेंगे एक एक। चलिए हम बात करते हैं पहले मूल तंत्र की, रूट सिस्टम की। रूट जड़ जो है वो क्या काम करती है और किसे कहते हैं, पहले अपन ये बात करेंगे। तो पौधे का वह भाग जो जमीन की ओर वृद्धि करता है, हम सभी जानते हैं कि ये जो धरातल है और इसमें जड़ जो है वो नीचे की ओर ग्रोथ करती है, तो ऐसा भाग जो जमीन की ओर ग्रोथ करे, नीचे की ओर वृद्धि करे, वो कहलाएगा मूल तंत्र। जलोद्भिद पादपों में मूल तंत्र अल्प विकसित होता है। जलीय जो पौधे हैं उनको पानी की आपूर्ति बराबर होती रहती है, क्योंकि जड़ का जो मुख्य कार्य है वो जल का अवशोषण करना है, और जलीय पौधों के अंदर तो पूरा पौधा ही जल के अंदर है, इसलिए उसकी जड़ें अल्प विकसित होती हैं, जड़ विकसित नहीं होती हैं। कुछ जलीय पौधों में तो मूल का अभाव होता है, कुछ जलीय पौधे ऐसे होते हैं जिनमें जड़ होती ही नहीं है। ठीक है, अब यहाँ ये जो बात हो रही है ये आवृतबीजी पौधों की बात हो रही है। ऐसे तो आप कहोगे कि सर शैवाल में जड़ नहीं होती है, हमें पता ही है, लेकिन यहाँ जो आवृतबीजी पादप है उनकी बात चल रही है। कुछ आवृतबीजी पादप भी ऐसे हैं जिनमें जड़ नहीं होती है, जलीय पादप है, जैसे सीरेटोफिलम, वोलिफिया और साल्विनिया। ये एग्जाम्पल्स हैं, इनको थोड़ा आप ध्यान रखिएगा। अब है जड़ की विशेषताएं, क्या क्या करेक्टर्स होते हैं। पहले पॉइंट में है जड़ें नमी या जल की ओर, यानी कि जड़ें किधर ग्रोथ करती हैं, जिधर नमी होगी या जल होगा। जैसे मान लीजिए ये धरातल है और ये कोई जड़ है और इधर पानी खूब है, तो जड़ जो है वो इधर ग्रोथ करनी शुरू कर देगी। तथा धनात्मक भूम्यानुवर्तन, भूम्यानुवर्तन का मतलब क्या है, भूमि की तरफ, धनात्मक का मतलब है यानी कि की ओर, भूमि की ओर, नीचे की ओर ग्रोथ करती हैं, वो धनात्मक भूम्यानुवर्तन कहलाती हैं, जिसे इंग्लिश में पॉजिटिव जियोट्रोपिज्म कहते हैं। ठीक है, या धनात्मक गुरुत्वानुवर्तन भी कह सकते हैं। गुरुत्वानुवर्तन का मतलब क्या है? गुरुत्वाकर्षण बल की ओर, गुरुत्वाकर्षण बल नीचे की ओर खींचता है वस्तुओं को, इसलिए इसको धनात्मक गुरुत्वानुवर्तन भी कह सकते हैं, की ओर वृद्धि करती हैं। मूल प्रकाश के विपरीत दिशा में, देखिए प्रकाश तो किधर है, प्रकाश तो ऊपर है, सूरज, सूर्य की जो प्रकाश है वो तो ऊपर है, और जड़ें किधर जा रही है? नीचे। प्रकाश है ऊपर की तरफ और जड़ें होती हैं नीचे की तरफ, तो इसे क्या कहेंगे अपन? प्रकाश के विपरीत। जिस प्रकार से यहाँ पहले पढ़ा धनात्मक भूमध्यावर्तन, वैसे अपन यहाँ लिख सकते हैं ऋणात्मक प्रकाशानुवर्तन, ठीक है ना। यानी कि ये कैसे ग्रोथ करती है? ऋणात्मक प्रकाशानुवर्तन, इसका मतलब है नेगेटिवली फोटो फोटोटेरिज्म, यानी कि फोटो लाइट, ठीक है ना। तो प्रकाश के विपरीत गति करती हैं। मूल के अंदर पर्णहरित नहीं होता है, हालांकि कुछ अपवाद है, जैसे सिंगाड़ा है, अपने गिलोय है, है ना, उनकी जड़ों के अंदर पर्णहरित होता है, वो फोटोसिंथेसिस कर सकती हैं, लेकिन अधिकांशतः मूलों में पर्णहरित नहीं होता है। और जड़ के अंदर पर्व और पर्व संधियों का भी अभाव होता है। जैसा अभी अपन ने पादप की संरचना में चित्र में देखा था कि उनमें पर्व और पर्व संधि, नोड और इंटरनोड पाए जाते हैं, जबकि जड़ के अंदर पर्व और पर्व संधियां नहीं पाई जाती हैं। यहाँ कुछ मूल के कार्य दिए गए हैं जो मुख्य कार्य हैं। जड़ का काम क्या है? जड़ें जो है वो मृदा से, मृदा यानी कि मिट्टी से, सोइल से, वाटर और जो खनिज लवण है, मिनरल्स है, उनका अवशोषण करते हैं। देखिए मिट्टी में सारे खनिज लवण घुले हुए हैं, sodium, potassium, calcium, magnesium, iron, वो सारे वो जल के अंदर घुले हुए हैं, तो वो जल के साथ ही अवशोषित हो जाते हैं, ठीक है। अवशोषण करके कहाँ पहुंचेगा? तने में, ऊपर शाखाओं में, पत्तियों तक पहुंच जाता है जल। जलीय पादपों में जड़ें अल्पविकसित होती हैं तथा जल का अवशोषण पादप की सतह से होता है। ये पहले भी आ चुका है। पूरा जो प्लांट जो बॉडी है उसी से जल का अवशोषण हो जाता है, क्योंकि पूरा पौधा ही जल के अंदर प्रेजेंट है। जड़ें पौधों को स्थिरता प्रदान करती हैं, यानी कि हिलने डुलने नहीं देती हैं। जलीय पौधों में जड़ें पौधों को संतुलित स्थिति में बनाए रखती हैं। देखिए जो जलीय पौधे जो है वो तीन प्रकार के होते हैं। एक तो ऐसे जलीय पौधे हैं जो पानी के अंदर पूरे अंदर ही डूबे हुए हैं, ठीक है, जैसे मान लीजिए पानी से बाहर ही नहीं आते। कुछ जलीय पौधे ऐसे होते हैं जो आधे जो है वो जल के अंदर है और आधे जल के बाहर हैं, ठीक है ना। इस प्रकार से पानी की सतह यहाँ पर कुछ पार्ट इसका पानी के अंदर है और कुछ भाग इसका जल के ऊपर है। कुछ जलीय पौधे ऐसे होते हैं जो जल की सतह के ऊपर ही तैरते रहते हैं, ठीक है ना। तो इस प्रकार से ये जल की स्थिति के आधार पर पौधे जो हैं वो कई प्रकार के होते हैं। मुख्य रूप से जो जड़ है जलीय पौधों में वो उसको स्थिरता प्रदान करती है और जलीय पौधों में जड़ें जो है उसको संतुलित स्थिति में, जैसे ये जो स्थिति है जो पौधा पानी में तैर रहा है ऊपर, ठीक है, यानी कि यहाँ जैसे मान लीजिए बना रहा हूँ मैं कि ये इसकी पत्तियां हैं, ये इसका तना हो गया और ये जड़ें हैं, तो ये नीचे पेंदा तो इसका यहाँ पर है, यानी कि टिका हुआ नहीं है नीचे, ये तैर रहा है। तो यहाँ पर ये जो पौधा तैर रहा है इसकी जो जड़ें हैं ये इसको, इस पौधे को सीधा बनाए रखने में मदद करती हैं, यानी इसका बैलेंस बनाती हैं, संतुलित बनाए रखती हैं। जैसे इसका एग्जाम्पल है लेमना पादप, ठीक है। तीसरा पॉइंट है मूल के कार्यों में मूल मृदा अपरदन को रोकने का कार्य करती है, यानी कि जो सॉइल इरेजन है उसको रोकने का काम करती है, मिट्टी के कटाव को रोकने का काम करती है पौधों की जड़ें जो हैं। जैसे मृदा का कटाव वायु द्वारा भी हो सकता है, जल द्वारा भी हो सकता है, तो उसको रोकने का काम करती हैं। अब हम बात करेंगे कि पौधों में दो प्रकार की जड़ें पाई जाती हैं, एक तो मूसला मूल जिसे टेप रूट कहते हैं, दूसरी रेशेदार मूल जिसे फाइब्रियस रूट कहते हैं। तो चलिए हम देखते हैं, यहाँ डायग्राम से समझने का प्रयास करेंगे। आप देख पा रहे हैं ये जो एक इसमें मुख्य जड़ है, इस मुख्य जड़ से ही आगे और शाखाएं निकल जाती हैं, प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक मूल, ठीक है। इसे तो कहते हैं टेप रूट या मूसला मूल। दूसरी जो जड़ है वो जिसे रेशेदार कहते हैं, फाइबेरियस रूट कहते हैं। इसमें वास्तव में क्या होता है, पहले एक मुख्य जड़ी होती है, लेकिन वो मुख्य जड़ जल्दी ही अपहासित हो जाती है, नष्ट हो जाती है, और उसके स्थान पर यहाँ अनेक जड़ें इसी भाग से एक गुच्छे के रूप में निकल जाती हैं, ठीक है, जिसे अपस्थानिक जड़ें या एडवेंटिट्यूज रूट भी कहते हैं। तो ये एक प्रकार से रेशेदार जड़ें या झकड़ा मूल भी कहलाती हैं, ठीक है। और ये जो टेप रूट है यानी कि मूसला मूल है, ये मुख्यतः द्विबीजपत्री पादपों में पाई जाती हैं, और जो रेशेदार जड़ें हैं ये एक बीजपत्री पादपों में पाई जाती हैं। बीजपत्र का मतलब ये है ऐसे बीज जिसमें दो बीजपत्र हो, जैसे चना आपने देखा है, चने में दो बीजपत्र होते हैं, और एक बीजपत्री जैसे चावल है, है ना, गेहूं है, मक्का है, घास वाले जो पौधे हैं वो सारे एक बीजपत्री में आते हैं, जैसे बांस है, दूब घास है, ये सारे एक बीजपत्री में आते हैं। गन्ना है एक बीजपत्री में आता है, मक्का एक बीजपत्री में आता है, बाजरा एक बीजपत्री में आता है। और ये द्विबीजपत्री में जिसमें हमें दो स्पष्ट बीजपत्र दिखाई देते हैं वो द्विबीजपत्री पौधों में आते हैं। तो हम बिना बीज पत्र के, बिना बीज के भी पौधों को आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि कौन सा पौधा एक बीजपत्री है, कौन सा द्विबीजपत्री है। यदि आपको केवल जड़ दिखाई जाए तो आप देख के बता दोगे जड़ देख करके ही कि ये पौधा कैसा है। जिस पौधे के अंदर मूसला मूल पाई जाती है, टेप रूट पाई जाती है, वो द्विबीजपत्री है, डाइकोट है। और जिन पौधों की जड़ें जो हैं वो रेशेदार होती हैं, इस प्रकार से एक साथ एक गुच्छे में जड़ें हैं, तो वो फाइब्रियस रूट है, यानी कि वो एक बीजपत्री पौधा है, मोनोकोट प्लांट है।
चलिए हम बात करते हैं पहले मूसला मूल की, यानी कि टेप रूट की। ये जड़ें जिसमें एक मुख्य जड़ होती है, अभी अपने ऊपर डायग्राम से समझा। इसमें पार्श्व में, पार्श्व मतलब होता है लेटरल, लेटरल यानी कि साइड में, जैसे यहाँ ये मुख्य जड़ है और इधर और इधर जो इसके पार्श्व में जड़ें निकल रही हैं, ये पार्श्व लेटरल साइड कहलाती हैं। में दूसरी जड़ें निकलती हैं, जैसे आम है, नीम है, सरसों है, चना, चना द्विबीजपत्री अभी बताया था अपन ने, ठीक है ना। चना जो है उसको दालों का राजा भी कहते हैं। गाजर है, मूली है, मूंगफली है, मटर है, टमाटर है आदि द्विबीजपत्री पादपों में। और जो जिम्नोस्पर्मिक प्लांट हैं, जिम्नोस्पर्मिक प्लांट जैसे साइकस, पाइनस, इफीड्रा, अभी अपने डायग्राम में देखा था थोड़ी देर पहले, उन सब के अंदर ये टेप रूटी होती है, मुसला मूली होती है, ठीक है। इसीलिए हमने पौधों के विभिन्न प्रकार पढ़े थे, जिम्नोस्पर्म वगैरह की वहां बात की थी अपन ने। अगली जो जड़ें हैं, रूट है, वो उसका प्रकार है रेशेदार या झकड़ा मूल, इंग्लिश में इसको फाइबरेस रूट कहते हैं। एक बीजपत्री अभी बात की थी हमने, जो मोनोकोट है, एक बीजपत्री पादप है, उनके अंदर ये पाई जाती हैं। में प्राथमिक मूल शीघ्र ही नष्ट हो जाती है और उसके नष्ट होने से अपस्थानिक मूल तंत्र बनता है, जिसे एडवेंटिटिव रूट सिस्टम भी कहते हैं। इनमें सभी जड़ें एक समान गुच्छे के रूप में होती हैं, जैसे मक्का है, गेहूं है, जौ है, प्याज, प्याज आपने देखा होगा है ना, उसके इस प्रकार से प्याज की संरचना इस प्रकार से ऐसी होती है और यहाँ एक साथ एक गुच्छे में बहुत सारी जड़ें निकली आती हैं, ठीक है। और बाजरा है, घास है, देखिएगा घास जो कुल है उस घास से कुल के अंदर जिसको इसको अपन पोएसी कुल भी कहते हैं या ग्रेमिनी भी कहते हैं, ग्रेमिनी या पोएसी एक ही बात है। तो ग्रेमिनी या पोएसी कुल के अंदर जितने भी घास हैं वो ग्रासेज आती हैं, जैसे गेहूं भी एक घास ही है, ठीक है ना। इसको अपने इसका इसको बोना शुरू कर दिया, उगाना शुरू कर दिया, खेती करनी शुरू कर दी, वरना ये एक पहले जंगली घास थी, जंगली घास से इसका धीरे धीरे इसको उगाना शुरू कर दिया खेतों में और इसको हम यानी कि इसका पालन शुरू कर दिया। मक्का है, ये भी घास में आती है, जो भी घास में आता है, गन्ना ये भी ग्रासेज में आता है, बाजरा भी ग्रासेज में शामिल है। बांस, एक नाम और सुना होगा आपने, बांस का जो पादप होता है ये भी घास ही होता है, सबसे ऊंची घास जो है वो बांस ही होती है, ठीक है। और दूब जो है वो भी बांस में, घास में ही आती है। तो एक बीजपत्री पौधों के अंदर मुख्य रूप से रेशेदार रूट्स पाई जाती हैं। फिर देखिए हम बात करेंगे जड़ या मूल की बाह्य संरचना। जड़ बाहर से देखने से कैसे दिखती है, तो पहले हम इसको डायग्राम से समझते हैं। आपको यहाँ एक डायग्राम दिखाई दे रहा है, ये जड़ को अपन देखें तो देखिएगा सबसे आगे का जो भाग है, जैसे मान लीजिए अपना ये कोई धरातल है, इसमें नीचे जड़ है, तो ये जो सबसे आगे का भाग है इस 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 भाग को अपने इस काट में समझ रहे हैं यहाँ पर। तो देखिए आगे का जो भाग है वो है कोशिका विभाजन क्षेत्र है, यानी कि इस भाग की कोशिकाएं बार बार विभाजन करती रहेंगी, विभाजन करेंगी तभी तो जड़ आगे की तरफ ग्रोथ करेगी, वृद्धि करेगी। और उसके सबसे आगे जो है वो होता है उसके ये एक प्रकार से आपको दिख रहा है भाग, इसे कहते हैं मूल गोप या रूट केप। केप का मतलब टोपी जैसी संरचना होती है जो जड़ की सुरक्षा करती है।
ठीक है, ये तो ये शीर्ष विभज्योतक होते हैं, यानी कि शीर्ष भाग है और विभज्योतक का मतलब होता है विभाजन करने वाले उत्तक, मेरिस्टेमेटिक टिश्यूज पाए जाते हैं, जो लगातार सेल डिवीजन करते रहेंगे, कोशिका विभाजन होते होने से जड़ आगे की तरफ ग्रोथ करती रहेगी। फिर दूसरा जो क्षेत्र होता है वो दीर्घीकरण। दीर्घीकरण का मतलब है कोशिकाओं की साइज बड़ी हो जाती है, है ना, कोशिकाओं का आकार बड़ा हो जाता है, इसलिए इसको दीर्घ, दीर्घ मतलब बड़ा होना। और तीसरा जो पीछे की तरफ भाग है वो है परिपक्वन क्षेत्र। परिपक्वन यानी मैच्योर हो जाता है, इसमें विभाजन बंद हो गया और इस भाग में ये मूल रोम पाए जाते हैं। रोम का मतलब बिल्कुल धागे जैसी संरचनाएं होती हैं और ये जो मूल रोम होते हैं ये यूनिसेलुलर होते हैं, एक कोशिकीय होते हैं। अब देखते हैं थ्योरी में क्या लिखा है। सबसे आगे का जो भाग है वर्धन क्षेत्र है। वर्धन यानी कि ग्रोविंग रीजन या ग्रोविंग जोन बोल दीजिए, जोन या रीजन एक ही बात है। ग्रोविंग का मतलब ग्रोथ करने वाला भाग, यह मूल का शीर्ष भाग है जो कि मूल गोप या रूट कैप से ढका होता है और यह कोशिकाओं की मिट्टी से रगड़न को कम करके नष्ट होने से बचाता है। जो अभी अपन ने देखा था ये भाग, ये रूट कैप, इसकी बात हो रही है। दूसरा जो भाग है वह परिपक्वन क्षेत्र। परिपक्वन क्षेत्र कौन सा, अभी अपन ने बात की थी यहाँ पर, देखिएगा ये जो ये भाग है परिपक्वन क्षेत्र, इसमें इसमें एक कोशिकीय रूम, एक कोशिकीय मूल रोम पाए जाते हैं जिनको रूट हेयर्स कहते हैं। देखिए ये यहाँ से कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कि मूल रोम कैसे होते हैं, एक कोशिकीय होते हैं या बहुकोशिकीय होते हैं। तो मूल रोम हमेशा एक कोशिकीय होते हैं और पौधे के जो वायवीय भाग है यानी कि तना है, शाखाएं हैं, पत्तियां हैं, उन पे जो रोम होते हैं वो बहुकोशिकीय होते हैं। तो यहाँ मूल रोम जो है वो एक कोशिकीय होते हैं। और मृदा में केशिका जल, बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ये जो मूल रोम है यहाँ मिट्टी के जो कण है, इन मिट्टी के कणों के अंदर कई प्रकार का जल पाया जाता है, ठीक है ना। तो उसके अंदर कौन से जल का अवशोषण करते हैं मूल रोम, ये मूल रोम केशिका जल का अवशोषण करते हैं, ठीक है। केशिका जल कौन सा होता है, जो दो मृदा कणों के बीच में यहाँ जो जल पाया जाता है ये केशिका जल, कैपिलरी वाटर जिसको कहते हैं, कैपिलरी वाटर का ऑब्जर्वेशन करते हैं और खनिज लवणों का अवशोषण करते हैं। खनिज लवण तो पानी के अंदर घुले हुए हैं तो ये भी अवशोषित साथ में हो जाते हैं। फिर आगे बात करेंगे हम कि जलीय पौधों की जड़ों में मूल रोम नहीं होते हैं। भाई मूल रोम का काम क्या है, जल का अवशोषण करना। जलीय पौधा तो पहले ही ऑलरेडी पानी के अंदर है तो उसमें मूल रोम की आवश्यकता ही नहीं है। दूसरा उसके अंदर जो मूल गोप है यानी कि रू, रूट केप, ये वाला भाग, नीचे वाला भाग है ना, ये आगे का भाग, ये रूट केप नहीं होता, उसके स्थान पर उसमें मूल कोटरियां पाई जाती हैं जिनको रूट पॉकेट्स कहते हैं। इन रूट पॉकेट्स के अंदर एयर भरी होती है, हवा भरी होती है, जिसके कारण जो पानी में पाया जाने वाला पादप है, जलीय पादप है, वो आसानी से फ्लोटिंग कर सके, पानी में तैर सके, क्योंकि इसमें रूट पॉकेट्स में हवा भरी होने के कारण ये उत्प्लावन के बल के कारण ऊपर की तरफ तैरता रहेगा। फिर हम बात करते हैं जड़ या मूल की आंतरिक संरचना, इंटरनल स्ट्रक्चर की। तो यहाँ देखिए डायग्राम में आपको दिखाई दे रहा है कि ये जड़ की आंतरिक संरचना है। इसमें जो मूल रोम है वो परासरण द्वारा, देखिएगा ये यहाँ पर जो मिट्टी धूल के कण है, मिट्टी है, मृदा है, इनके बीच में जो केशिका जल है, ठीक है, उसका ये जल का अवशोषण करेंगे। लेकिन अवशोषण करने के लिए कौन सी विधि काम में आएगी? परासरण द्वारा, ठीक है ना, ऑस्मोटिक प्रेशर जिसको ऑस्मोसिस भी कहते हैं। परासरण का मतलब है जल जो है वो अपनी अधिक सांद्रता से अपनी कम सांद्रता की ओर मूवमेंट करेगा, ठीक है ना, उसे परासरण कहते हैं। तो मूल रोम है वो परासरण द्वारा केशिका जल अभी ऊपर आया था, कैपिलरी वाटर, और जल में घुले हुए खनिज लवणों का अवशोषण करता है। तो इस प्रकार से जल यहाँ से अवशोषण होगा। और ये आपको जो जड़ की टीएस वर्जन, ट्रांसवर्जन सेक्शन जिसको कहते हैं, ये सेक्शन आपको दिखाई दे रहा है। अनुप्रस्थ काट, यहाँ जल इस प्रकार से गति करता हुआ यहाँ पहुंचेगा, जो कि बीच में इसका वेस्कुलर बंडल है, ठीक है, सेवन उत्तक है, जिसमें जाइलम आपको दिखाई दे रहा है, जाइलम की कोशिकाओं तक पहुंच जाएगा और जाइलम इसको ऊपर की तरफ धकेल देगा। ऊपर जो तना है, शाखाएं हैं, पत्तियां हैं, वहां तक पानी पहुंच जाएगा। अब हम बात करेंगे जड़ के रूपांतरण की, मॉडिफिकेशंस ऑफ रूट, कि जड़ें जो है वो किस प्रकार से रूपांतरित हो जाती हैं। तो जड़ें रूपांतरित होने के लिए कई कारण हैं, भोजन ग्रहण करने के कारण, भोजन का स्टोर करने के कारण, या फिर सपोर्टिंग के लिए, सहारा प्रदान करने में। तो हम सारे ही कारण इसमें जो इंपॉर्टेंट अक्सर एग्जाम्स में पूछे जाते हैं उन सबको समझेंगे। जड़ें कार्यों को करने के लिए, विशिष्ट कार्यों को करने के लिए जड़, पौधों की जड़ें रूपांतरित हो जाती हैं, उनके अंदर मॉडिफिकेशन आ जाता है। तो सबसे पहला पॉइंट है वो है खाद्य संग्रहण हेतु रूपांतरण, यानी कि स्टोरेज ऑफ फूड। देखिएगा, हमें पता है कि पौधों की पत्तियों में भोजन बनता है, फोटोसिंथेसिस के द्वारा पौधियां, पौधों की पत्तियां भोजन बनाती हैं। अब ये पौधों की पत्तियों में भोजन तो बन गया, लेकिन कुछ पौधों के अंदर, कुछ पौधों में क्या होगा, ये भोजन धीरे धीरे उनकी मूल में, उनके रूट के अंदर जाकर के स्टोर हो जाता है, संग्रहित हो जाता है और जड़ें फूल जाती हैं, जड़ें फूल करके मोटी हो जाती हैं। जैसे आप अपन जो जड़ों को भोजन के रूप में ग्रहण करते हैं साग सब्जी के रूप में, जैसे गाजर है, गाजर में मोस्टली विटामिन ए पाया जाता है, ठीक है, उसमें बीटा कैरोटीन होता है। क्या होता है इसके अंदर? बीटा कैरोटीन। तो ये जो बीटा कैरोटीन है उसके इसका नाम क्यों पड़ा? क्योंकि गाजर जो है उसको अंग्रेजी में क्या कहते हैं अपन? कैरोट, ठीक है ना। बीटा कैरोटीन के कारण इसका नाम कैरेट पड़ा है, कैरेट माने गाजर। मूली के अंदर भी सेम ऐसा ही, इसी प्रकार से मूली की जो पत्तियां हैं वो भोजन बनाती हैं और नीचे उसकी जड़ मोटी हो जाती है जिसे हम खाते हैं। शकरकंद के अंदर भी ऐसा ही होता है जिसके अपन सब्जी बना के खाते हैं। सलजम जो है जिसको हम सलाद के रूप में यूज करते हैं, सलजम का आपको डायग्राम दिखाई दे रहा है यहाँ पर, ठीक है ना। सतावर, सतावर जिसको एस्पेरेगस भी कहते हैं, सतावर का नाम क्या है? एस्पेरेगस, वानस्पतिक नाम।
तो सतावर एक प्रकार से औषधीय पौधा है, इसकी जो जड़ें हैं वो मोटी मोटी गांठें जैसी पाई जाती हैं। और चुकंदर, चुकंदर जिससे शर्करा बनती है यानी कि चीनी बनती है, ठीक है, तो ये चुकंदर से भी चीनी बनती है। ये लाल रंग का होता है, सलजम जैसा ही होता है चुकंदर भी। यहाँ देखिएगा एक, एक कुछ इंपॉर्टेंट बातें है जहां से क्वेश्चन आता है कि इनकी जो संरचना है वो कैसी होती है। जैसे पहला है तर्कु, तर्कुरूपी, तर्कुरूपी जैसे मूली है, मूली की संरचना तर्कुरूपी होती है। तर्कुरूपी किसे कहते हैं? जिसका ऊपरी किनारा भी पतला हो और बीच में से मोटी हो और अंतिम किनारा भी पतला हो, ठीक है ना, ये तर्करूपी कहलाएगी। दूसरी है शंकुरूपी। शंकु किसे कहेंगे? जिसका एक किनारा तो चौड़ा हो और दूसरा किनारा इस प्रकार से सकरा हो, ठीक है, ये शंकुरूपी कहलाएगी। यहाँ थोड़ा सा मिस प्रिंटिंग है, ये ए वाला तो ये है और यहाँ पर भी ए लिखा है, ये शंकुरूपी, ये गाजर का एग्जाम्पल है। और ये जो कुंभी रूपी है, कुंभी यानी कि कुंभ मान्य होता है घड़ा, घड़े जैसी संरचना आपको दिख रही है सलजम के अंदर किस प्रकार से फूला हुआ है घड़े जैसा, तो ये कुंभी रूपी संरचना है। तो इनके यहाँ से भी क्वेश्चन आ जाते हैं कई बार। अब देखिए जड़ें, कुछ पौधों की जड़ें ऐसी होती हैं जो फोटोसिंथेसिस करती हैं, इन्हें स्वांगीकारी जड़ें भी कहते हैं या इंग्लिश में इसको एसिमिलेटरी रूट्स भी कहते हैं। जलीय पादप जैसे एक तो सिंघाड़ा है, इसकी जड़ों में हरित लवक पाया जाता है, क्लोरोप्लास्ट होता है, जिससे फोटोसिंथेसिस करता है और ये भोजन बनाता है। इसी प्रकार से गिलोय जो बेल होती है, एक आयुर्वेदिक औषधि है, उसकी पर्व संधियों से जड़ें निकलती हैं और जो हवा में लटकी रहती हैं। देखिए यहाँ पर ये गिलोय की बेल है और ये इस प्रकार से नीचे जड़ें इसकी लटक रही हैं, तो ये जड़ें भी क्या करती हैं, फोटोसिंथेसिस करती हैं और भोजन बनाती हैं। आरोहण हेतु, आरोहण का मतलब वह चढ़ने में सहायक, ऊपर की ओर क्लाइंब, जैसे क्लाइंबिंग, क्लाइंब मतलब तो चढ़ना, चढ़ने में सहायक होती हैं। जैसे मनी प्लांट है और ये पान, पान जो है पान की बेल होती है, जो पान खाने वाला पान होता है, ये आपको पान का ही पौधे का डायग्राम दिखाई दे रहा है, ये इसकी पत्तियों को खाने के रूप में काम में लेते हैं। तो इसकी जो जड़ें होती हैं, तने से जड़ें निकलती हैं और वो जड़ें किसी आधार के ऊपर, किसी दीवार पे या पौधे के तने के ऊपर चिपक जाती हैं और ये ऊपर चढ़ता रहता है, क्लाइंबिंग करता रहता है। अगला पॉइंट है कवक मूल माइकोराइजा। देखिए एग्जाम के अंदर कई बार ये माइकोराइजा के नाम से ही पूछा गया है। तो कुछ पौधे जो ऐसे होते हैं जिनके जड़ों के अंदर कवक पाए जाते हैं, जो सहजीवी की तरह काम करते हैं। जैसे कुछ कवक जिम्नोस्पर्म पादप, कौन से पादप है? जिम्नोस्पर्मिक प्लांट, ठीक है ना, अनावर्तबीजी पादप, उसका एग्जाम्पल है जैसे पाइनस। कौन सा पादप है जिम्नोस्पर्म? पाइनस पादप, जो हमने शुरू में ही जिसका डायग्राम देखा भी था पाइनस का, कि मूसला मूल, यानी कि जिम्नोस्पर्म प्लांट्स के अंदर केवल मूसला मूल ही होती हैं, ये भी पहले आ चुका है।
की जड़ों में सहजीवी की तरह कैसे रहेंगे ये? देखिए, एक तो होते हैं परजीवी, है ना, एक होते हैं सहजीवी। तो यहाँ पर ये सहजीवी यानी कि दोनों को फायदा होगा, कवक को भी फायदा है और इस पाइनस पौधे को भी फायदा है। कैसे फायदा है? जहां वृक्ष, वृक्ष कौन सा, पाइनस जो है वो कवक को पोषण प्रदान करेगा। क्यों? क्योंकि कवक जो है, फंगस जो है, फंगस या फंजाई, इन कवक के अंदर हरित लवक नहीं होता, तो ये भोजन नहीं बना सकते, तो भोजन तो कहाँ से लेंगे? ये इस पाइनस पौधे से भोजन ले लेंगे, ठीक है। और बदले में ये कवक क्या करेंगी, इन कवकों के द्वारा जल और खनिज लवणों का अवशोषण होता है और ये अवशोषण करके इस पौधे को दे देंगे, पाइनस को दे देंगी, तो दोनों को फायदा है। जिम्नोस्पर्म पादप साइकस, साइकस एक पौधा है जो कि जिम्नोस्पर्म प्लांट है, कि छोटी विशिष्ट जड़ों में नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाले साइनोबैक्टीरिया, कौन से बैक्टीरिया है? साइनोबैक्टीरिया, जिन्हें नीले हरे शैवाल या शॉर्ट में blue green algae B G A भी कहते हैं, ये पाए जाते हैं सहजीवी के रूप में और इनकी जड़ों को प्रवाल मूल कहा जाता है, ठीक है। चलिए फिर आगे चलते हैं। जनन हेतु कुछ पौधों की जड़ें जो हैं वो जनन करती हैं, यानी कि नया पौधा बना ले सकती हैं, कायिक जनन करती हैं जड़ों के द्वारा, जैसे शकरकंद के अंदर, शकरकंद यानी कि स्वीट, स्वीट पोटेटो, ठीक है, केले के अंदर होता है। डहेलिया, डहेलिया एक ऑर्नामेंटल प्लांट है, सजावटी पौधा है, जिसमें सर्दियों के अंदर बहुत अच्छे सुंदर फूल आते हैं और गर्मियों के अंदर ये पूरा ऊपर से नष्ट हो जाता है, लेकिन जो ही सर्दियां दोबारा आती हैं तो इसकी जड़ें फूट जाती हैं और नया पौधा वापस बना लेती हैं, ठीक है। तो डहेलिया जो पादप है इसकी जड़ों के अंदर इंसुलिन के क्रिस्टल पाए जाते हैं, इंसुलिन के क्रिस्टल इसमें प्रेजेंट होते हैं। अगली जो जड़ें हैं वो है सहारा प्रदान करने हेतु, सपोर्ट करने वाली सपोर्टिंग रूट्स। मुख्य रूप से ये जड़ें जो होती हैं ये अपस्थानिक की होती हैं, यानी कि जो मुख्य जड़ है उसके अलावा निकलती हैं, एडवेंटिटिव रूट जिनको कहते हैं। जैसे मक्का है, बाजरा है, गन्ना है, आपने देखा होगा, जैसे ये पर्व संधि है और ये यहाँ पर ये पर्व है, फिर पर्व संधि और फिर पर्व है, तो इस प्रकार से यहाँ पर ये इसका मिट्टी के पास में ये इसकी जड़ें नीचे जो जड़ें हैं ये बहुत ही छोटी होती हैं, यानी कि अंदर गहरी नहीं होती हैं। तो जो ही तेज हवा वगैरह चलती है या आंधी तूफान आता है, बारिश आती है तेज हवा के साथ, तब ये फसल गिर सकती है। तो इससे बचने के लिए यहाँ पर जो भूमि के नजदीक जो सबसे पास में जो पर्व संधि है, यहाँ से कुछ जड़ें निकल जाएंगी इस प्रकार से, और ये जड़ें क्या करेंगी, इस पौधे को गिरने से बचाएंगी, ठीक है, सहारा प्रदान करेंगी। तो ये एडवेंटिटिव रूट है, अपस्थानिक रूट है। मक्का, बाजरे और गन्ने के अंदर भूमि के समीप वाले तने की पर्व संधि से और बरगद की शाखाओं से, बरगद आपने देखा है, देखिएगा ये रहा बरगद का डायग्राम, उसकी शाखाओं से अनेक जड़ें जमीन की ओर बढ़ती हैं और जमीन में प्रवेश करके सहारा प्रदान करती हैं। हमें पता है कि बरगद जो है ये इसका तना मान लीजिए यहाँ दूरी तक बढ़ता रहेगा और आगे तक चलता रहेगा, तो यहाँ से ये टूट सकता है। इसको बचने, बचाने के लिए यहाँ से जड़ें निकल जाएंगी और इसको सपोर्ट सहारा प्रदान कर देंगी, ताकि ये इसका जो तना है ये नीचे की तरफ नहीं गिरे, झुके नहीं, टूटे नहीं, इसको सपोर्ट सहारा प्रदान करती हैं।
लवण मर्दोद्भिद पादप यानी कि ऐसे पौधे जो लवणीय मृदा में उगते हैं, ठीक है ना, उनको इंग्लिश में हेलोफाइट्स कहते हैं। इन पादपों के अंदर स्तंभ मूल यानी कि इनके जो स्तंभ है, तना है, वहां से भी रूट निकलती हैं और इनको सहारा प्रदान करती हैं। अगला एग्जाम्पल है श्वसन हेतु, श्वसन करने हेतु रूपांतरण, यानी कि जड़ें भी श्वसन करती हैं। जड़ें देखो सभी पौधों की जड़ें श्वसन करती हैं। अगर अपन किसी भाग को पानी से पूरा भर के रखें तो आपने देखा भी होगा कुछ जगह ऐसी होती हैं जहां पर तालाब पूरा पानी से भरा रहता है, लेकिन उसमें जो बड़े पेड़ हैं वो सूख जाते हैं। वहां तो पानी की कोई कमी नहीं है, फिर क्यों सूखे? क्योंकि वहां जो मिट्टी है उस मिट्टी में जो हवा का स्पेस था वहां वायु बिल्कुल भी नहीं है, और हवा नहीं होने के कारण उनकी जड़ों ने श्वसन नहीं किया, यानी कि जड़ों में श्वसन की क्रिया नहीं हुई। इस कारण से श्वसन नहीं करने के कारण वो जड़ें मर जाती हैं, और जड़ें यदि मर जाती हैं तो वो जल का अवशोषण नहीं कर पाएंगी, और जल का अवशोषण नहीं होता पादप पूरा सूख जाता है। यहाँ अपन बात करेंगे कि कुछ पौधे के अंदर जड़ें जो है वो श्वसन किस प्रकार से करती हैं। लवण मर्दोद्भिद पादप अभी आया था हेलोफाइट्स, यानी कि ऐसे पौधे जो लवणीय मृदा में उगते हैं उनको हेलोफाइट्स कहते हैं। क्षेत्र में पादपों को मैंग्रोव वनस्पति, इन पौधों का एक स्पेशल नाम है, क्या नाम है इन पौधों को, क्या कहते हैं, मैंग्रोव वनस्पति भी कहते हैं। ये भूमि के दलदली भाग में, दलदल का मतलब क्या है, जहां मिट्टी के अंदर पानी ज्यादा है, जिसको जलाक्रांत भी कहते हैं, जल प्लस क्रांति, जलाक्रांत होने पर ऑक्सीजन का अभाव, यानी कि उस मिट्टी में क्या हो जाएगा, ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी, और ऑक्सीजन के अभाव के कारण इनकी जड़ें श्वसन हेतु क्या करेंगी, ऋणात्मक गुरुत्वानुवर्ती यानी कि नेगेटिवली जियोट्रोपिक गति करती हैं। अभी अपने सबसे पहले पढ़ा था कि जड़ें किधर ग्रोथ करती हैं, धनात्मक गुरुत्वानुवर्तन करती हैं, है ना, धनात्मक भूमध्य आवर्तन करती हैं। लेकिन कुछ पौधों की जड़ें जो है वो वापस बाहर की ओर निकल जाती हैं, मिट्टी से बाहर आ जाती हैं, यानी कि ये ऋणात्मक कहलाएगा, ऋणात्मक गुरुत्वानुवर्तन। गुरुत्वा आकर्षण बल के विपरीत, गुरुत्वाकर्षण बल नीचे की ओर होता है और ये ऊपर की ओर ग्रोथ करती हैं तो नेगेटिवली कहलाएंगी। ठीक है, भूमि के बाहर आ जाती हैं और श्वसन करती हैं। इन जड़ों का स्पेशल नाम है न्यूमेटाफोर कहते हैं। ठीक है, और जलीय पादप जो है हेलमिंथोराइजा, उसके अंदर भी श्वसन मूल वाली जड़ें पाई जाती हैं। यहाँ इसको अपन डायग्राम से समझेंगे। ये हेलोफाइट्स का आपको एक पादप दिखाई दे रहा है, इसमें देखिएगा दलदल क्षेत्र के अंदर है। यहाँ ये इसकी जो जड़ें हैं ये नीचे जाती हैं पहले तो, और नीचे जाकर के फिर वापस दलदल से बाहर आ रही हैं ऊपर की ओर। यार ये देखिएगा यहाँ पर ये जड़ें बाहर की तरफ ये आ गई बाहर, ठीक है ना। तो इन जड़ों के अंदर छोटे छोटे छिद्र होते हैं जिन्हें स्टोमेटा कहते हैं, रंध्र कहते हैं। यहाँ से गैसों का आदान प्रदान करेंगे, यानी कि श्वसन क्रिया करेंगे, हवा के अंदर ऊपर की तरफ आ गए, और इन्हें ही क्या कहते हैं, न्यूमेटाफोर कहते हैं। यानी कि जो खूंटे जैसी संरचनाएं आपको दिखाई दे रही हैं इनका नाम न्यूमेटाफोर है। ठीक है, इसी प्रकार से हेलमिंथोराइजा जो जलीय पादप है उसके अंदर भी आपको ये सफेद रंग की जो जड़ें दिखाई दे रही हैं ये भी श्वसन का काम करती हैं जलीय पादप के अंदर भी।
अगला जो मॉडिफिकेशन है, रूपांतरण है, वो है नाइट्रोजन स्थिरीकरण हेतु। कुछ पौधों की जड़ें के अंदर राइजोबियम नाम का जीवाणु पाया जाता है, ठीक है। कहाँ पाया जाता है ये जीवाणु? उनकी मूल गुल्लिकाओं में। मूल गुल्लिका का मतलब क्या है? इनकी जड़ों में गांठें आपको दिखाई दे रही हैं, गांठें बन जाती हैं, इसको मूल गुल्लिकाएं कहते हैं। तो ये मुख्य रूप से लेग्यूमिनेसी कुल के पादप, लेग्यूमिनेसी कुल के पादप का मतलब है दाल वाले कुल के पादप, यानी कि जितने भी दाल हैं उन दाल जैसे चना है, मूंग है, मोठ है, है ना, टमाटर है, सॉरी मटर है, सोयाबीन है, सबसे ज्यादा प्रोटीन सोयाबीन में होता है, ठीक है। तो ये जो मटर कुल के पादप या लेग्यूमिनेसी कुल के पादप हैं, उनके अंदर, उनकी जड़ों के अंदर राइजोबियम नाम का बैक्टीरिया होता है, जो वायुमंडल में जो नाइट्रोजन है उसको लेगा और पौधे को दे देगा, जिसके कारण पौधे के अंदर प्रोटीन का निर्माण अधिक होता है और ज्यादा प्रोटीन होने के कारण ही लेग्यूमिनेसी कुल के पादपों के अंदर प्रोटीन पाया जाता है। इसीलिए हमें दाल युक्त भोजन को ग्रहण करना चाहिए, जिससे ज्यादा प्रोटीन की आवश्यकता होती है और ज्यादा प्रोटीन मिल सके। और ग्रोथ करने वाले बच्चों के को प्रोटीन की सबसे ज्यादा आवश्यकता होती है। प्रोटीन वृद्धि और विकास और मरम्मत में सहायक होता है, ठीक है। तो ये जड़ें क्या काम करती हैं? नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करती हैं, नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम करती हैं। वायुमंडलीय नाइट्रोजन को नाइट्रेट या नाइट्राइट के यौगिकों में बदलकर पौधे को देती हैं, जिससे पौधे की ग्रोथ अच्छी होती है और पौधे के अंदर प्रोटीन का निर्माण होता है। अगला जो मॉडिफिकेशन है वो है चूषण जड़ें। चूषण यानी कि चूसने वाली परजीवी पादप। ये अमरबेल आपने नाम सुना होगा, अमरबेल नाम ही क्या, अमरबेल यानी कि ऐसी बेल जो कभी नहीं मरती है, ये अमर रहती है, कभी नहीं मरने वाली। क्यों नहीं मरेगी ये? क्योंकि ये जो परजीवी पादप है, ये एक परजीवी पादप है, ये किसी दूसरे पौधे पर अपनी जड़ें, यानी कि यहाँ पर आपको ये बेल दिखाई दे रही है, अमरबेल देखिएगा पीले रंग की, इसका वास्तव में रंग पीला ही होता है। तो यहाँ इससे कुछ जड़ें निकलती हैं और ये जड़ें क्या करेंगी, जिस पौधे के ऊपर, उस पौधे को कहेंगे परपोषी पादप। जिस पौधे के ऊपर ये अमरबेल होती है उस पौधे का नाम होता है, उसे परपोषी पादप कहते हैं, होस्ट प्लांट कहते हैं। तो ये जड़ों से जो परपोषी पादप है उस, उसका रस पूरा अवशोषित कर लेती हैं, उससे भोजन लेती रहती हैं, ठीक है। तो परजीवी पादप अमरबेल जो है के तने से अपस्थानिक जड़ें निकलती हैं। जड़ें भी कौन सी हैं? अपस्थानिक जड़ें हैं, जो परपोषी पादप के तने या शाखाओं से पोषण ग्रहण करती हैं। यहाँ देखिएगा एक पौधा है, उसको पूरा ढक रखा है, इसी ये बेल आपको दिखाई दे रही है, ये अमरबेल। अमरबेल को अपन क्या कहते हैं? कसकुटा भी कहते हैं। अमरबेल का नाम क्या है? कसकुटा भी है, ठीक है। तो ये यहाँ से भोजन प्राप्त करती हैं। अगला जो मॉडिफिकेशन है वो है आर्द्रताग्राही जड़ें। आर्द्रताग्राही का मतलब क्या है? जो वायुमंडल के अंदर जो नमी है, जो आर्द्रता है, उसको ग्रहण करती हैं जड़ें। देखिए कुछ पादप जो अधिपादप कहलाते हैं, जिसे हम इंग्लिश में एपीफाइट्स भी कहते हैं। अधिपादप का मतलब क्या है? पौधे के ऊपर पौधा। जैसे मान लीजिए आपको यहाँ एक डायग्राम में दिख रहा है, ये पौधे का कोई तना है और उसके ऊपर दूसरा पौधा जो इसकी जड़ें देखो इसको पकड़ रखा है, ये जड़ें जो है ये इस पौधे से भोजन को अवशोषित नहीं करती हैं, यानी कि ये पौधा देखो हरा है, ये पौधा आपको दिख रहा है, ये इसकी ये हरा है बिल्कुल, यानी कि फोटोसिंथेसिस करेगा, अपना भोजन खुद ही बनाएगा, लेकिन ये इस पौधे के ऊपर चिपका रहता है, ठीक है ना, ये इससे अवशोषण नहीं लेता, ये परजीवी पादप नहीं है, ये अपना भोजन खुद बनाता है पौधा, अधिपादप। लेकिन इसकी खास बात यह है कि ये जो जड़ें हैं ये जल कहाँ से ग्रहण करेंगी, यानी भोजन तो ऊपर से बना लेंगी फोटोसिंथेसिस से, सूर्य के प्रकाश से, लेकिन इनकी जो जड़ें होती हैं ये जड़ें आर्द्रता ग्राही हैं, जो वायुमंडल के अंदर जो नमी है, जल है, उसको अवशोषित कर लेती हैं जड़ें ये, ठीक है, यानी कि ये, ये जो होस्ट प्लांट है ये इससे इसको ग्रहण नहीं करती हैं। तो इसमें जो इसका मुख्य एग्जाम्पल है वो है, इसके अंदर ऑर्किड्स आते हैं। ऑर्किड्स कई प्रकार के होते हैं, जैसे इस पौधे का एक एग्जाम्पल दे दिया वेंडा। वेंडा एक ऑर्किड पादप है, ये अधिपादप होते हैं सारे, ठीक है ना। अधिपादप मतलब दूसरे पौधे के ऊपर डिपेंड पाए जाते हैं, लेकिन भोजन अपना खुद ही बनाते हैं। जैसे यहाँ पर आपको बिल्कुल साफ दिखाई दे रहा है, ये कोई दूसरे पौधे की शाखा है या तना है और उसके ऊपर ये पौधा दूसरा अधिपादप है ना, ये ऑर्किड है, तो इसकी जो जड़ें लटक रही हैं इस प्रकार से ये आर्द्रता ग्राही जड़ें हैं, ठीक। इनके अंदर एक खास बात होती है, इन जड़ों के अंदर विलामेन नामक टिश्यूज होते हैं। कौन से ऊतक होते हैं? विलामेन ऊतक। इस ऊतक के कारण ही ये वायुमंडल से जल का अवशोषण कर पाती हैं, ठीक है। लास्ट में अपन देखते हैं, नोट लगा के लिखा है कि कुछ पौधों की जो जड़ें हैं उनसे औषधियां प्राप्त होती हैं। तो यहाँ से भी कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं कि अश्वगंधा पौधे के कौन से भाग से प्राप्त किया जाता है, जड़ से होता है अश्वगंधा भी, सर्पगंधा भी जड़ से प्राप्त होता है। मसालों में जैसे हींग है ना, हींग भी पौधे की जड़ से ही प्राप्त होता है। तो यहाँ देखिए कुछ डायग्राम दिखाई दे रहे हैं आपको। सर्पगंधा मूल से प्राप्त होती है, है ना, ये मूल से प्राप्त होने वाली है। सर्पगंधा का वैज्ञानिक नाम क्या है? रावा, रावाल्फिया सर्पेंटाइना नाम है, तो आपको इसको बोटनिकल नाम याद करना है। सफेद मूसली है, है ना, क्लोरोफाइटम ट्यूबरोसम है, सफेद मूसली जड़ से प्राप्त होती है। अश्वगंधा भी जड़ से प्राप्त होता है, देखिए जड़ दिखाई दे रही है आपको। विथानिया सोमनीफेरा इसका नाम है, बोटनिकल नेम इसका विथानिया सोमनीफेरा है। तो इस प्रकार से इस वीडियो में हमने पौधे के विभिन्न भागों में सामान्य जानकारी प्राप्त की और उसके पश्चात जो जड़ है, रूट सिस्टम है, मूल तंत्र है, उसके बारे में हमने विस्तार से समझा। धन्यवाद।